नमस्कार, आप सभी का फिर स्वागत है एक बार। वो सभी विद्यार्थी जो इकोनॉमिक्स को एज ए ऑप्शनल चयन किए हैं सिक्सटी सेवेंथ मेंस में, मेंस के लिए, या फिर जो उन्होंने Auditor का एग्ज़ाम दिया है और अपना रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो हम लोग कुछ क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे कि जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, और सबसे बड़ी बात है कि क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे। एक सवाल था, बहुत लंबे समय से आप लोग पढ़ रहे हैं और जो विद्यार्थी पढ़ रहे हैं मन में बहुत सारी शंकाएँ भी है कि सर क्वेश्चन कैसे लिखेंगे। तो आपको सिलेबस पढ़ना था, लगभग सिलेबस पूरा हो गया है, कुछ परसेंटेज बाकी है जो कि हम लोग आगे आने वाले दिनों में करेंगे। लेकिन अब हम जो कुछ क्वेश्चन देंगे उस क्वेश्चन के आधार पर आप आगे की तैयारी कर सकते हैं। जैसे कि आज मैंने चयन किया है क्वेश्चन है कि ये, और दूसरी बात ये इंग्लिश मीडियम है, हिंदी मीडियम का मैं अलग से बताऊंगा, ये इंग्लिश मीडियम है ताकि इंग्लिश में मेरे विद्यार्थी आप आंसर कैसे लिखेंगे, पूरे कंप्लीट आंसर आपका है, ये पूरा कंप्लीट आंसर आपका है कि जैसे क्वेश्चन क्या है ना कि what is Industrial Policy 1991 and what reforms was made in 1991 Industrial Policy. Industrial Policy 1991 क्या है और 1991 के Industrial Policy में क्या-क्या रिफॉर्म किए गए, क्या-क्या सुधार किए गए। ये बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है आप लोग के लिए। जो भी बीपीएससी मेंस में इकोनॉमिक्स को एज ऑप्शनल पेपर चयन किए हैं उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। और जब किसी टॉपिक का आंसर लिखना होता है तो उसके बारे में पूरा इंफॉर्मेशन आपके पास होना चाहिए। दूसरी बात कि आप आंसर में क्या लिखेंगे और कैसे लिखेंगे, तो ध्यान रखिए आपको क्वेश्चन पूछा गया है कि Industrial Policy 1991 है क्या और Industrial Policy 1991 में क्या-क्या रिफॉर्म किए गए। इसके आगे पीछे कुछ आपको लिखना नहीं है, क्योंकि आमतौर पर स्टूडेंट क्या करते हैं कि क्वेश्चन पूछा गया कुछ और और जवाब लिखना कुछ और शुरू करते हैं। क्योंकि आप एज ए ऑप्शनल पेपर चुने हैं तो टू the point लिखिए और कितना लिखेंगे, तो इतना लिखिए कि सारा इन्फॉर्मेशन जो पूछा गया आप एग्जामिनर को समझा पाए। तो इसमें से जब आप आंसर लिखते हैं तो 6-7 पेज का आंसर आप तैयार करेंगे।
और उसके बाद आपका खुद अनुभव हो जाएगा। चूँकि जब इसको आप लिखेंगे, चूँकि एक स्टैंडर्ड आंसर है, तो आपको ये पता चल जाएगा कि कितना लिखना है और कैसे लिखना है। सबसे पहले देखिए, एक जो 1991 का Industrial Policy है, आपको बता दें कि Industrial Policy मैंने पूरा पढ़ाया, 1948 आप लोग को डिस्कस किए, 1956 डिस्कस किए, 1977 डिस्कस किए, 1980 डिस्कस किए। उन सभी में से यहाँ कुछ नहीं लिखना है। अब विद्यार्थी क्या करते हैं कि पूरा का पूरा लिखना शुरू करते हैं। 1991 में क्या किया ये लिखना है। तो बेसिकली जुलाई 1991 में new industrially, new Industrial Policy पास की गई। In 1991 the government of India, ये कह सकते हैं the new government of India and the then prime minister PV Narasimha Rao and doctor Manmohan Singh presented new Industrial Policy 1991 in parliament, which brought a revolutionary change in Indian economy, जो कि पूरे भारतीय अर्थव्यवस्था में एक क्रांतिकारी परिवर्तन लाए। 1990 के 91 के पहले की कहानी जब हम लोग इसको टॉपिक को पढ़ते हैं तो 91 के पहले जानते हैं, 1990 में क्या हुआ तो ये भी जानते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि आपको उस सबको जिक्र नहीं करना है, आपको लिखना है कि भाई इसमें क्या हुआ था, क्या क्या रिफॉर्म किया गया था। तो देखिए बेसिकली आप इतना याद रखिए कि जो 91 के पहले का जो Industrial Policy था वो सोशलिस्ट पैटर्न पे आधारित आपका पॉलिसी था, जिसमें पब्लिक सेक्टर की अहम भूमिका हो रही थी या निभाई जा रही थी। Now the Industrial Policy 1991, private sector has to be played one of the important role in faster economic growth and development. 1990 में हमारी जो देश है डेट ट्रैप के दौर से गुजर रही थी, कर्ज के जाल में फंसी हुई थी। भारत सरकार के पास इतना पैसे भी नहीं थे कि भाई वो जो लिया हुआ कर्ज है उसका इंटरेस्ट की भरपाई भी कर पाते। मतलब जितना सरकार कर्ज ले रखी थी उससे ज़्यादा हमें हर साल इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ रहा था। And that is called debt trap. When interest payment is greater than principal amount, the situation emerge called debt trap. और डेट ट्रैप के दौर से गुजर रही थी। एक ब्रीक इसका खाका है। तो 1991 में जो एक लंबे समय से इस पॉलिसी का इंतजार था, इस तरह की पॉलिसी ने चाइना ने 1980 के दशक में ही शुरू कर दी थी। इसलिए कहा भी जाता है चाइना हमसे बहुत नहीं 10 साल के आगे पीछे है, लेकिन 10 साल में बहुत कुछ हो जाता है।
और वो क्या-क्या चीज़ें की गई उन सभी चीज़ों को आपको डिस्कस करना है। जैसे देखिए जो शुरुआत करते हैं बाबू, देखिए यहाँ पे शुरुआत करते हैं, ये आप शुरुआत का पॉइंट है। The strategy of reform introduced in India in July 1991 presented a mixture of macroeconomic stabilization and structural adjustment. It was guided by short-term and long-term objective. Stabilization was necessary in short run to restore the balance of payment equilibrium and to control inflation. क्योंकि <coughs> उस समय हमारे पास बैलेंस ऑफ पेमेंट डिसइक्विलिब्रियम की समस्या थी, उससे हमारे महँगाई की समस्या थी। तो इस तरह के short term and long term policy बनाया जाए ताकि हमारी सरकार को जो लगातार नुकसान हो रही है वो नुकसान ना हो। इसके लिए भारत सरकार ने जो नई पॉलिसी लाई, जिसको हम लोग एलपीजी पॉलिसी भी कहते हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, तो उसका भी कहीं हमें ज़्यादा डिस्कस नहीं करना है, क्योंकि अगर अलग से क्वेश्चन फिर पूछे कि how privatisation played an important role in 1991 to restore the, to restore the Indian economy, तो इसका आंसर कुछ और होगा। लेकिन इसमें पूछा जा रहा है कि भाई 1991 के Industrial Policy में क्या कहते हैं, एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन आप लिखेंगे, क्योंकि मैं टॉपिक पढ़ा नहीं रहा हूं, बट लिखेंगे, इस तरह से लिखेंगे, और वर्ड भी काउंट कीजिएगा, है ना, वर्ड भी काउंट कीजिएगा, पूरा का पूरा आंसर है। देखिए, the new government moved urgently to implement a programme of रिकॉ, है ना, program macro economic stabilization through fiscal correction. देखिए तीन तरह की बात होती है बाबू, एक होता है फिस्कल, एक होता है मॉनेटरी, दो चीज होता है ना फिस्कल पॉलिसी। तो फिस्कल पॉलिसी में वो सारी पॉलिसी आती है जो केंद्र सरकार के द्वारा बनाई जाती है, जितने भी टैक्स से संबंधित बातें होती है वो सभी आपको फिस्कल पॉलिसीज में आती है। और ये monetary policy that is manage and control by the central bank of the country, India it is done by the RBI. Bharat में ये आरबीआई के द्वारा किया जाता है, कहने को है, लेकिन ये भी केंद्र सरकार के द्वारा ही किया जाता है। तो आगे हम डिस्कस करेंगे कि सरकार ने बहुत सारे टैक्स को रियायत दी ताकि विदेशी इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ बढ़े। बहुत सारे जो कस्टम ड्यूटी, जो सीमा शुल्क लगता था उसको कमी किया, हटा दिया, ताकि दोनों देश के बीच में एक्टिविटी बढ़े, इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़े। क्योंकि उस समय जो समस्या था, क्या-क्या समस्या था, एक समस्या था बैलेंस डिसइक्विलिब्रियम और बैलेंस ऑफ पेमेंट, दूसरा समस्या था महँगाई का, तीसरा समस्या था बेरोजगारी का। तो देश में बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट की जरूरत थी, देश में बड़े पैमाने पर स्ट्रक्चरल चेंज की जरूरत थी। देश में स्ट्रक्चरल चेंज मतलब कि change in method of production, जिस मेथड से हम लोग प्रोडक्शन कर रहे थे अब जरूरत थी, क्योंकि पूरा दुनिया बहुत आगे बढ़ चुकी थी, इस रेस्पेक्ट में इंडिया बहुत पीछे थी, तो नई नई पॉलिसी लाने के ताकि हमारे क्या से विदेशों से जो है फॉरेन टेक्नोलॉजी यहाँ पे आए और हम जो है अपने उत्पादन क्षमता को बढ़ा सकें। आज़ादी कितने दिनों बाद भी अगर 1991 की बात कहते हैं तो जितने सारे आप देख रहे हैं टीवी चैनल, जितने सारे टीवी चैनल देख रहे हैं वो 1991 के बाद ही आया। नहीं तो अगर उस दशक की बात करें तो इंडिया में सिर्फ जो है डी डी वन चैनल होता था, रेडियो का जमाना था। इसलिए मैं बता दूं ताकि आप समझें कि कितना कुछ परिवर्तन हुआ। 1991 में जो सरकार ने पॉलिसी लाई उसमें से ना ही हमारे क्या बड़े पैमाने पर आर्थिक परिवर्तन हुआ, इकोनॉमिक चेंज हुआ, बल्कि बड़े पैमाने पर हमारे के सोशल अपलिफ्टमेंट हुआ, सोशल चेंज हुआ। ये जो टीवी सीरियल लोग देखते हैं और कहते हैं कि टीवी सीरियल जो है देखने से जो है लोगों का समय खराब हो गया, लेकिन याद रखिए 91 में जो टीवी सीरियल बहुत सारा है, उसी टीवी सीरियल को देखते देखते माँ ने अपनी बच्चों को, अपनी बेटियों को स्कूल कॉलेज पहुंचा दिया। क्योंकि एक बड़े पैमाने पर हमारे का सामाजिक परिवर्तन लाने में हमारे क्या ये आपको मदद की जो 1991 की पॉलिसी हमारी थी। ये जानकारी आपके पास होनी चाहिए क्योंकि 1991 एक ऐसा Industrial Policy है जिसे आपको हर जगह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 1991 Industrial Policy का 25 हमारे यहाँ 25वां वर्षगांठ मनाई गई। इतनी लंबी हमारे यहाँ पॉलिसी चली, क्योंकि ये क्यों चली इस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि हम लोग क्वेश्चन आंसर लिख रहे हैं इसलिए देखिए अब यहाँ पे आगे ये थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि आप यही सब लिखें, आप अपने हिसाब से भी आंसर में जो इन्फॉर्मेशन आपको लगे आप इकट्ठा करके इसमें डाल सकते हैं। देखिए major steps in 1991 reform, the major policy initiative taken by the government to fundamentally address the balance of payment problem and structural rigidities were as follow. जो हमारे क्या जो स्ट्रक्चरल रिजिडिटी थी जिसको परिवर्तन करना, जिसको चेंज करना बड़ा मुश्किल का काम था। देखिए नहीं दिख रहा ब्लू है, इसको फिस्कल रिफॉर्म कहते हैं, फिस्कल रिफॉर्म बोलते हैं, फिस्कल रिफॉर्म कहते हैं। <coughs> देखिए फिस्कल रिफॉर्म, ये फिस्कल रिफॉर्म में क्या किया किया गया तो देखिए एक की एलिमेंट इन स्टेबलाइजेशन मतलब स्थिरता को लाने के लिए वाज रिस्टोर फिस्कल डिसिप्लिन। अब ये फिस्कल डिसिप्लिन में क्या क्या किया गया, देखिए कि the data reveal that fiscal deficit during 1991 was large 8.4%। हमारे के यहाँ देखिए थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं, 1991 में ये फिस्कल डेफिसिट 8.4% ऑफ जीडीपी का था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे का जो बजट है ना, a bold step in direction of correcting fiscal imbalances, it envisages a reduction in fiscal deficit by nearly, है ना, है ना, वाई नियरली कितना, तो आपका जो है इसमें दिया हुआ है, आ, two percent of GDP from eight point two percent in nineteen ninety two to मतलब 1991-92 में से 6.5 करने का ये ऑब्जेक्टिव आपको रखा गया। एक बड़ी रिफॉर्म थी। फिस्कल डिफिसिट मतलब सरकारी घाटा, सरकार की जितनी आमदनी थी उससे बहुत ज़्यादा खर्च हो रही थी। तो सरकार का बहुत सारा ऐसा सेक्टर्स है जो घाटे में जा रही थी, तो उसमें मनमोहन सिंह बोले या तो उस सेक्टर को बंद कर दिया जाए या तो उस सेक्टर को रीमॉडलाइज किया जाए, है ना। रीमॉडलाइज मतलब जो पब्लिक सेक्टर उसे प्राइवेट सेक्टर में आ जाए। तो पब्लिक सेक्टर से अगर कोई संस्थान प्राइवेट सेक्टर में आती है तो उसे नौकरियाँ नहीं जाएगी, नौकरी करने वालों को नेचर चेंज हो जाएगा। क्योंकि आज के डेट में भी देख रहे हैं बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जहां जो सरकारी कर्मचारी हैं मनमानी करते हैं, लोग बात नहीं मानते हैं, आम तो पब्लिक को तकलीफ देते हैं, तो इसलिए कभी-कभी कड़ी डिसीजन लेना पड़ता है। एक समय था जब हमारे क्या बस से लेके मोटर से लेके होटल से लेके सारा कुछ सरकार ही चलाती थी, लेकिन सरकार जो है इसमें बहुत सारे चेंज की। तो ये, ये आपका रिफॉर्म था। अब देखिए the budget aimed at containing government expenditure and and augmenting revenue, reversing the downward in the share of the direct taxes to total tax revenue and curbing the conspicuous consumption. Some of the important policy initiative introduced in budget of a 1991। इस तरह से आप ये सारी चीज़ें देख सकती हैं। फिस्कल इम्बैलेंसेस क्या क्या था, रिडक्शन इन फर्टिलाइजर सब्सिडी, तो फर्टिलाइजर सब्सिडी जो दिया जा रहा था उसमें कम करने की बात की गई थी। देखिए reduction in fertiliser subsidy, abolition of subsidy on sugar, यानी कि शुगर एंड चीनी पर जो सब्सिडी मिलता था उसको हटाने की बात की गई थी। डिसइन्वेस्टमेंट की बात की गई थी किसमें, of the part of the government equity. कहीं कहीं पे सरकार को डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब होता है, अ, जो हमारी सरकारी संस्थान है उसकी शेयर को बेच देना, जिससे सरकार की आमदनी कुछ बढ़े, है ना, इक्विटी होल्डिंग इन, है ना, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। इसके अलावा देखिए कुछ और बातें देखिए, इसको पूरा आंसर का करते हैं क्वेश्चन आंसर को, तो बहुत सारा कुछ सीखते भी हैं। क्या क्या सीखते हैं देखिए, tax reform committee headed by Raja Chelliah, ये अगर आप कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो व्यक्ति का नाम आप सुने होंगे कि टैक्स रिफॉर्म में एक बड़ी भूमिका निभाए थे राजा चेलैया। अब ये क्या है, इसके बारे में अलग से आपको जानकारी चाहिए तो हम बताएंगे। These recommendation क्या था, इसका काम था revenue through the better compliances in case of income tax. Income tax से ज़्यादा थोड़ा सा रेवेन्यू जनरेट करने का। And excise duty, excise duty कहते हैं हम लोग, उत्पाद कर को कहते हैं। कस्टम ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी किसे कहते हैं, तो सीमा शुल्क को कहते हैं। आ, सीमा शुल्क मतलब एक देश से सामान दूसरे देश में जाता है, दूसरे देश से सामान हमारे देश में आता है, तो सीमा पर जो टैक्स पे करते हैं उसे हम लोग सीमा शुल्क कहते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें आप डाल सकते हैं। इसमें बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपने डाल दिया, आप इसको और भी इन्फॉर्मेशन चाहे तो डाल सकते हैं। फिर क्या आगे बाबू, monetary and financial sector reform. तो मॉनेटरी एंड फाइनेंशियल सेक्टर में क्या क्या रिफॉर्म किया गया इसकी जानकारी देंगे। कुछ जानकारी मैंने दी है, ये जानकारी सफिशिएंट है, लेकिन अगर आपको लगता है कुछ और देना चाहिए या कुछ छूट गया तो डाल सकते हैं। तो इसमें क्या क्या किया गया, देखिए इसमें एक आया था नरसिम्हम कमेटी। नरसिम्हम कमेटी की रिपोर्ट भी आप के लिए इंपॉर्टेंट है, आप कमीशन की तैयारी करते हैं तो नरसिम्हम कमेटी का रिपोर्ट, राजा चेलैया का रिपोर्ट, वर्मा कमेटी का रिपोर्ट, ये सब अलग से आप देख लीजिएगा ताकि आपको पीटी, मेंस और इंटरव्यू वगैरह में काफ़ी मदद करे। इसमें क्या क्या देखिए, पहले हमारे का जो सीआरआर है और एसएलआर है उसका बड़ी बहुत ज़्यादा इसमें रखना होता था। अब बेसिकली जब आपको मनी एंड बैंकिंग पढ़ाए थे तो आपको हम सीआरआर और एसएलआर डिटेल में बताए थे, ऐसे फिर ब्रीफ में समझ लीजिए। कैश रिजर्व रेशियो, जितना डिपॉजिट, डिमांड डिपॉजिट होता है हमारे बैंक में, उसका एक प्रोपोर्शन जो है आरबीआई के नाम रखना होता है कैश के रूप में, जिसको हम लोग कैश रिजर्व रेशियो कहते थे। तो ये पहले अमाउंट बहुत ज़्यादा होता था, क्या होता था अभी बताएंगे। उसी तरीके से जितना अमाउंट हम जमा करते हैं बैंक में, उसका एक जो है फिक्स अमाउंट जो है या तो गोल्ड के रूप में या तो गवर्नमेंट अप्रूव्ड सिक्योरिटी को परचेज करके रखना होता है। वो भी जो है 38% था, उसको 25% किया गया। चलिए इस रिपोर्ट को देखते हैं क्या क्या गया। Reduction in statutory liquidity ratio SLR, SLR क्या होता है अलग से आप नोट्स बना लीजिएगा, है ना, ऐसे हम बताए हैं। And cash reserve ratio CRR in line with the recommendation of the Narasimham committee. Narasimham committee के हिसाब से 99 इन 1991 में, मिड 1991 में दिया गया था। SLR and where SLR and CRR very high, बहुत हाई था जैसे मैंने आपको बताया था। It was propose to down देखिए लिखा हुआ है, ब्लू कलर से नहीं दिख रहा है, thirty eight point eight five percent, thirty eight point five percent से twenty five percent, twenty five percent करने की बात किया गया था, है ना, within a time span of three years, यानी तीन साल के अंदर जो है सी आर आर है थर्टी एट परसेंट है, थर्टी एट परसेंट से कितना करने की बात की गई थी, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट। उसी तरह से similarly it was propose that C R R brought, है ना, उसी तरह से सी आर आर को भी कम करने की बात किया गया था ten percent from earlier twenty five percent. पहले कितना था ट्वेंटी फाइव परसेंट, कितना किया गया टेन परसेंट, अभी और कम कर दिया गया, कितना कर दिया गया जरा बताइए। आज के डेट में सी आर आर कितना है, एस एल आर कितना है, कमेंट बॉक्स में बताइए अगर आप इसको देख रहे हैं तब। क्लियर? तो नरसिम्हम कमेटी की बात मानी गई, तो कित-, क्या क्या सीखे, नरसिम्हम कमेटी भी सीखे, चेलिया कमेटी सीखे, ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको पढ़ने से आपका जीएस भी मजबूत हो जाएगा और इंटरव्यू आपका ज़बरदस्त जाएगा। ठीक है, अब देखिए और क्या आ गया है, इंटरेस्ट रेट लिबरलाइजेशन, यानी इंटरेस्ट रेट में भी काफ़ी लिबरल सरकार ने हुआ। देखिए अर्लियर मतलब इसके पहले RBI control the rates payable on deposits of different maturity and also the rates which could be charge for bank loan which vary according to the sectors of use and also the size of the loan. Interest rate on the time deposit were decontrolled in a sequence of steps, lodging with a longer terms deposit and liberalization was progressively extended to deposit of shorter maturity. अब कहा गया कि जो हम लोग इंटरेस्ट देते थे अपने डिपॉजिट पर, है ना, इस पे भी सरकार थोड़ा सा लिबरल हुई। लिबरल क्या हुई कि पहले क्या है कि लॉन्ग टर्म के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको वगैरह मिलता था, इन सभी पे भी काफ़ी प्रतिबंध लगाया है। जैसे देखिए आप सुनते होंगे, अब तो नहीं चूँकि आप दो हज़ार बीस इक्कीस में है, कि पहले, अ, आपके घर में पहले के लोग हो गए तो पूछिएगा कि पहले पाँच साल में डिपॉजिट दुगना हो जाता था, यानी पाँच लाख है तो दस साल दस लाख हो जाता था। अब इस तरह की चीज़ें आपको नहीं होगी, इससे नुकसान हो रही थी बैंकों को, तो इसमें आपको सुधार किया गया। आप बैंकों को थोड़ा फ्रीडम दिया गया। क्या क्या फ्रीडम दिया गया आगे हम बताएंगे। बैंकों को ब्रांच खोलने का, नंबर ऑफ ब्रांच खोलने का, जो पहले हर ब्रांच खोलने के लिए सरकार परमिशन लेना पड़ता था आरबीआई से, उसमें भी लिबरलाइज किया गया। नरसिम्हम कमेटी ने कहा कि भाई थोड़ा सा लिबरल होइए, अगर बैंक एक्सपेंड होगा तो लोगों को लोन आपको क्या मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा, है ना, ग्रेटर कंपटीशन। इस तरह से हमारा क्या, पहले जो कंपटीशन था वो पब्लिक सेक्टर में था और प्राइवेट सेक्टर में बड़े पैमाने पर था, तो पब्लिक सेक्टर अपने हिसाब से बहुत कुछ कर सकती थी, लेकिन प्राइवेट सेक्टर वाले कुछ नहीं कर सकते थे, तो प्राइवेट सेक्टर को भी काफ़ी कुछ छूट दिया गया। Greater competition public sector, private sector and foreign bank and elimination of the administrative constraint. हमारा जो बहुत सारे चीज़ें थी इन सभी चीज़ों को हटाया गया। देखिए liberalisation of bank branch, Licensing policy in order to rationalise the, मैंने कहा कि जो ब्रांच की खोलने की जो आ, में जो ढिलाई दी गई, कहीं लिबरल सरकार ने हुआ और बैंक को फ्रीडम दिया गया कि अपने बैंक को ब्रांच को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए या अपने ब्रांच को बढ़ाने के लिए, ये सारी सुविधाएं आपको दी गई। ठीक है, अब यहाँ पर अब रिफॉर्म है, थोड़ा सा लिखना है, रिफॉर्म इन कैपिटल मार्केट। जैसे फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं तो एक होता है कैपिटल मार्केट, एक होता है आपका मनी मार्केट। तो चलिए, कैपिटल मार्केट वह मार्केट होता है जहाँ पे लंबे अवधि के लिए लोन दिया जाता है, और मनी मार्केट वह मार्केट है जहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए लोन दिया जाता है। बस एक लाइन में याद रखिए। अब इसमें क्या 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 किया गया, तो नरसिम्हम कमेटी के सिफारिश को इनिशिएट किया गया और कैपिटल मार्केट में क्या किया गया, रिमूविंग डायरेक्ट गवर्नमेंट कंट्रोल, सरकार की जो डायरेक्ट कंट्रोल होती थी उसको हटा दिया गया and replacing it with a regulatory framework based on transparency. <coughs> इसको रेगुलेटरी बेस पे किया गया कि कंट्रोल सरकार के हाथ में तो होगा, लेकिन बार बार सरकार परेशान आपको नहीं करेगी, है ना। और the Security Exchange Board of India and SEBI which was set up in 1998, ये भी क्वेश्चन पूछता है, सेबी का स्थापना 1998 में आपका हुआ था, है ना। It was given statutory regulation, मतलब इसे कानूनी वैधता दी गई और 1992 में on the basis of recommendation of the Narasimham committee, Narasimham committee के सिफारिश पर सेबी को एक कानूनी वैधता मिली। ये भी आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी काम देगा, लेकिन चूंकि लॉन्ग क्वेश्चन लिख रहे हैं, that means कि कहने का मतलब है कि जब आप लॉन्ग क्वेश्चन लिखते हैं तो क्या-क्या किया गया उन सभी के इंफॉर्मेशन को इसमें आपको डालना है। ठीक है, अभी जब टॉपिक पढ़ाएंगे तो डिस्कस करेंगे। Industrial Policy रिफॉर्म, इसके बाद जो है in order to consolidate the gains already achieved during the 1980 and provide greater competitive stimulus to the domestic industry, a series of reform were introduced in the industrial policy. बहुत सारे रिफॉर्म इसमें किया गया। 24 जुलाई 1991 को and the new industrial policy established in 1991 sought substantially to deregulate industry so as to promote the growth of more efficient and competition. इसको ज़्यादा फ्रीडम दिया गया 1991 के Industrial Policy में। पहले से जो Industrial Policy आ रही थी उस पॉलिसी को में बहुत सारा कुछ लिबरल किया गया। जैसे कि हुआ क्या कि हमारे के यहाँ बहुत सारे जो इंडस्ट्री है उसको लगाने के लिए परमिशन बार-बार लेना पड़ता था। तो बता दें उसमें 1991 में सिंगल विंडो सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया। Single window system means once you have got the permission you will have, you will not have to go again and again to the government window to take the permission. मतलब कि प्रोडक्शन को बढ़ाने की क्षमता, ब्रांच को बढ़ाने की क्षमता, प्राइस को तय करने की किया जो दे, प्राइस जो पहले तय होती थी वो सरकार के द्वारा होती थी, अब जब प्राइस तय होगी वो मार्केट में डिमांड और सप्लाई के आधार पर आपको होगी। तो ये सारी बातें हैं, एक एक पॉइंट करके इसमें आप लिख सकते हैं। देखिए Industrial licensing was abolished to all project, है ना। और जो हमारा monopoly and restrictive trade practices था एमआरटीपी, इसको भी अब ख़त्म कर दिया गया। <coughs> कुछ चीज़ों को छोड़कर देती, इसको आप पॉइंट वाइज करके लिख सकते हैं। Policy encourage disinvestment of government holdings of equity share capital of public sector, बहुत सारे पब्लिक सेक्टर की इक्विटी को बेचने की बात कही गई जो घाटे में जा रही थी। और the public sector units were provided greater autonomy and professional management that could be helpful for the great generating the reasonable profit, और इसको एक प्रोफेशनल तरीके से चलाने की बात की गई है ना। चलिए यहाँ तक लिखिएगा। और फिर ट्रेड पॉलिसी में क्या-क्या रिफॉर्म किए गए इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। जैसे ये लग रहा होगा कि काफ़ी बड़ा है, लेकिन एक एक करके थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिएगा, एक एक बार पढ़िएगा और लिखिएगा तो आपको भी आसान रहेगा। चूँकि है कि आप फ्रेम बना लीजिएगा, फिर मैं और बताऊंगा, चूँकि एक कंटेंट पूरा आपका रहेगा कि अब इसमें देखिए ट्रेड पॉलिसी में क्या-क्या बात किया गया, तो फ्री इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट की बात की गई थी, है ना, कुछ चीज़ों को छोड़कर। उसके बाद रेशनलाइजेशन ऑफ टैरिफ स्ट्रक्चर में शुरुआत किया गया था, मतलब टैरिफ स्ट्रक्चर, टैरिफ कहते हैं जो देश के में सामान बाहर से आती है उस पर जो टैक्सेस लगती है उसको हम लोग टैरिफ कहते हैं। वैसे टैरिफ को हम लोग कस्टम ड्यूटी भी कहते हैं। और ये चेलिया कमेटी का जो रिपोर्ट है suggested drastic reduction in import duty, it had suggested to peak rate of 50% as first step towards the gradual reduction in the tariff कह रहा है। उन्होंने कहा था कि अगर हम इम्पोर्ट टैरिफ में कमी लाएंगे और कस्टम ड्यूटी में कमी लाएंगे तो दो देशों के व्यक्ति के बीच जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज है बढ़ेगा, क्योंकि हमारे वाला सामान दूसरे कंट्री में नहीं मिलता और दूसरे कंट्री वाला सामान हमारे क्या नहीं मिलता, तो हमारा सामान वो खरीदेंगे, उसका सामान हम खरीदेंगे। इस तरह से दोनों देश के बीच व्यापारिक संबंध अच्छा होगा। कब? जब सामान सस्ता होगा तब। और सामान सस्ता करने का एक तरीका है कि सरकार को टैक्स में कमी लाना चाहिए, जो हम बॉर्डर पर टैक्स पे करते हैं वो आपको कम की गई, ठीक है। और उसके बाद प्रमोटिंग फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात की गई थी। 1991 का जो Industrial Policy है उसमें कहा गया था कि आ, बहुत सारे सेक्टर्स को, कुछ सेक्टर को छोड़कर, वैसे तो अब आपका और एटॉमिक एनर्जी और रेलवे, अब तो रेलवे भी हो गया, में बाकी चीज़ों को, सभी चीज़ों में आपका जो है विदेशी इन्वेस्टमेंट की बात की गई थी। उस समय का एक लंबा लिस्ट था, लेकिन बाद में लिस्ट कमते चला गया। और विदेशी इन्वेस्टमेंट से क्या हुआ, हमारे ऊपर जो कर्ज था उससे क्या फ़ायदा होता है, विदेशी लोग जब यहाँ पे आए तो यहाँ पर उन्होंने जो डॉलर लेके आए तो इंडिया का जो फॉरेक्स है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ा, भारत सरकार को अपने कर्ज अदायगी में आसानी हुआ। और दूसरी बात है कि पहले जो सामान दूसरे कंट्री से आता था उस सामान को भारत में ही बनाने का बा, बात की गई, जिससे देश में रोज़गार बढ़ेगा। आज के डेट में भी देख रहे हैं हमारे का सामान तो बहुत बिक रहे हैं, लेकिन सामान कहाँ से आती है? चाइना से आती है। कहाँ से आती है? साउथ कोरिया से आती है। कहाँ से आती है? अमेरिका से आती है। अगर देश में सामान बिक रही है और देश में अगर प्रोडक्शन भी यही होगा तो देश में रोजगार का अवसर अधिक होगा, ऐसा ही मनमोहन सिंह का कहना था। तो बहुत सारे क्षेत्र में जो है एफडीआई की बात की गई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात की गई। वैसे ही इन्वेस्टमेंट दो तरह की होती है, एफडीआई और एक होता है पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट वह इन्वेस्टमेंट होता है जब कोई विदेशी यहाँ के शेयर मार्केट में आकर अपना पैसा लगाते हैं, है ना। और हमारा एफडीआई जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वह इन्वेस्टमेंट होता है जब कोई विदेशी यहाँ पे अपना कंस्ट्रक्शन करवाते हैं, मतलब उनका अपना मोनो, उनका अपना ऑनरशिप होगा किसी चीज़ के लिए, है ना। सरकार ने उसके लिए आपको बहुत सारे सुविधाएँ प्रदान की और उन्होंने कहा कि आप यहाँ पे आइए, आपको हर तरह की सुविधाएँ आपको दी जाएगी, और मतलब टैक्स से संबंधित, टैक्स से सूट से संबंधित हो या फिर हमारे यहाँ ज़मीन अधिग्रहण से संबंधित हो, बहुत से सरकार ने वायदे किए और इसमें जो है उस समय की विपक्षी पार्टी ने भी अहम भूमिका निभाई, तभी आपका सफल भी रहा। ठीक है, देखिए 1991 में government of India announce specific list of high technology and high investment priority industry wherein automatic, है ना, automatic permission was granted for foreign direct investment up to 51% foreign equity and the limit was raised to 74%, है ना। पहले 51% है, बाद में इसको 74% किया गया। सब्सिक्वेंटली मतलब बाद में 200% भी बहुत सारे सेक्टर में आपको कर दिया गया। Moreover many new industrial है industries were have been added to list of over the year, बाद में बहुत सारे और लिस्ट आपको जुड़ते चले गए। मतलब फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड बनाए गए, जिसका हम लोग अलग से डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो ये सारी है, तो देख रहे हैं कि सारे इन्फॉर्मेशन आप जो है लिखेंगे तब आपका आंसर पूरा होगा। ठीक है, वैसे अंत में ही है कि जो 1991 का जो economic reform focus primarily on the finance formal sector and as a result we have seen significant boom in the area that were liberalised. अब ज़रूरत है एक बार फिर से कि इनफॉर्मल सेक्टर में भी आपको बड़े पैमाने पर इसमें काम किया जाए। और हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लासेज में, तो आपको इस तरह से कुछ क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। क्योंकि देखिए आपका पीडीएफ मैं आपको ग्रुप में भेज दूंगा, तो इसमें कंक्लूजन भी है, conclusion a आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं, चार पांच लाइन का कंक्लूजन है कि 1991 के Industrial Policy आई तो उसमें हमारे फ़ायदा यही हुआ कि बड़े पैमाने पर हमारे के यहाँ रोजगार बढ़े, बड़े पैमाने पर बुनियादी सुविधा में सुधार हुआ और हमारा जो एल क्यू पी था, लिबरल लाइसेंसिंग कोटा और परमिट चार्ज था, उससे हम लोग एल पी जी पे आ गए, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। तो ये आंसर, ये आपका कंप्लीट आंसर है। मैं आपको इसको पीडीएफ को भेज रहा हूँ ग्रुप में, आप सभी इसको जो है अच्छे तरीके से देखिए। और फिर मैं अभी ये कंटेंट है पूरा, अभी मैं और बताऊंगा, ये पूरा कंटेंट है, इतने सारे कंटेंट को कम से कम लिखना है। अब लिख के देखिए कितना वर्ड पुरता है, कितना पेज पुरता है, उसके बाद बताइएगा तो मैं आगे फिर आपको डिस्कस करूंगा, है ना। तो आज यहीं तक रखते हैं। Thank you, धन्यवाद।